Ram Ram ji सारे ने, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम सीखेंगे पैंट प्लाजो में नेफे को फोल्ड करके इलास्टिक कैसे डाली जाती है। और मेरे पास एक बहन का कमेंट आया था, कमेंट मैंने स्क्रीन पे मेंशन कर दिया है कि उसने बोला दीदी आप प्लाजो या पैंट है तो उसमें नेफे को फोल्ड करके अच्छे से इलास्टिक डालना बताएं। तो मैं आज की क्लास में आपको 2 से 3 तरीके बताऊंगी इलास्टिक को अच्छे से डालने के। जो तरीका आपको अच्छा लगे उस तरीके को आप यूज करें। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो ये देखिए, ये मैंने प्लाजो की सिलाई कर ली है और नेफे को मैंने फोल्ड नहीं किया है। नेफे को मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अब इसको हमें फोल्ड कैसे करना, पहले मैं आपको बिल्कुल जमा सिंपल तरीका बताती हूँ कि फोल्ड करने का। एक तो जैसे कि ये मैंने यहाँ तक ये मेरी लंबाई है प्लाजो की, तो यहाँ पे ये मैंने निशान लगा रखा है और ऊपर 2 इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया, ये मैंने फोल्ड करने के लिए लिया है। तो एक तरीका तो ये है, आप इसको इस तरह से फोल्ड करें और ऐसे फोल्ड कर लें। ये आपको कैसे किस तरह से फोल्ड करना, आपको इलास्टिक देखनी है कि आप कितनी इलास्टिक इसमें चौड़ी डालते हो। जैसे कि ये मैंने 1 इंच चौड़ी इलास्टिक लिया तो मैंने ऊपर फोल्ड करने के लिए 2 इंच का मार्जिन रखा है। अगर आप 1.5 इंच की लोगे तो आप उसके हिसाब से मार्जिन रखोगे, क्योंकि आपको इलास्टिक को देखते हुए ऊपर की तरफ मार्जिन रखना है। एक तरीका ये, इसको ऐसे फोल्ड करके और पूरे राउंड में सिलाई लगा लें और पिन की हेल्प से इसमें इलास्टिक डाल लें। ठीक है, ये बिल्कुल सिंपल तरीका एक है। जैसे कि आपका यह कपड़ा कम है, अगर ऊपर से आप नेफे को अलग लगाना चाहते हो, कपड़ा सेम ही होगा, बस आपकी लेंथ नहीं बन रही है उसमें। अगर लेंथ बन भी रही है तो अलग से आप नेफा फिर भी लगा सकते हो। तो ये जैसे कि ये मैंने वैसे ही सिंपल आपको दिखाने के लिए इनर वाला कपड़ा लिया ये मैंने। तो आप ऐसा कर सकते हो, ये जहाँ पे ये देखिए इतनी मेरी लेंथ है, तो ये लेंथ में से भी मैं 2 इंच माइनस कर दूंगी। यहाँ पे आप बिल्कुल ध्यान से समझे, जितनी मेरी लेंथ है उसमें से मैं 2 इंच माइनस कर दूंगी। जो मैंने माइनस किया है उतनी ही चौड़ी मैं यहाँ पे अलग से पट्टी अटैच कर लूंगी। यहाँ पे मैं इसको अलग से अटैच करूंगी। अटैच कैसे करूंगी, ये देखिए, पहले मैं सीधी तरफ से ऐसे रखूंगी और यहाँ पे सिलाई लगा लूंगी पूरे राउंड में, और फिर जो ये मैंने अलग से फोल्ड करने का लिया है इसको इस तरह से एक्स्ट्रा फोल्ड करेंगे, इस तरह से ये ऊपर की तरफ आएगा और फिर इसमें हम इलास्टिक डाल लेंगे। एक तरीका ये है। और जो तीसरा तरीका है वो मैं आपको चलिए मशीन पे बताऊंगी। जैसे आसन भी हमारा इलास्टिक डालने के बाद आगे पीछे हो जाता है तो वो किस वजह से होता है, तो ये भी मैं आपको कारण बताऊंगी। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए करते हैं सिलाई स्टार्ट। तो ये देखिए, ये मैंने इलास्टिक ले ली है। अब इलास्टिक को मैं यहाँ पे इस तरह से पहले सिलाई लगा लूँगी। तो मैं इसी तरीके से ही ये प्लाजो या सलवार कुछ भी है तो मैं ऐसे ही इलास्टिक डालती हूँ, क्योंकि यही तरीका मैंने सबसे ईजी लगता है। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है इस तरह से। यहाँ पे आप भी पक्का कर लें। पक्का करने के बाद अब ये देखिए, इसको इस तरह से जिस तरफ आपको निशान लगाई है वहीं से आपको स्टार्ट करनी है इलास्टिक डालना। तो जो ये मैंने मार्जिन लिया था इसे नीचे की तरफ ऐसे रखूँगी और इसको ऐसे फोल्ड करूँगी मैं इसके ऊपर। तो एक ये देखिए, कई बार क्या करती है मेरी बहन, इलास्टिक डालती है और यहाँ पे ना कहीं पे ज़्यादा कहीं कम कपड़े के ना सलबट से बन जाते हैं। तो वो अभी किस वजह से बनते हैं ये देखिए, जैसे कि हम कपड़ा ना कई बार यहाँ से सोचते हैं भाई मोटा मोटा है फोल्ड कर ले इस तरह से, और ज़्यादा लूजिंग छोड़ देते हैं कपड़े में। तो ये गलती मत करना, इससे बिल्कुल भी सफाई नहीं आएगी। तो आपको ऐसे करना है, आपने इस तरह से यहाँ से पहले फ्रंट वाले आसन की सिलाई से सिलाई मिला लेंगे। और ये देखिए मैंने ना इलास्टिक है ना जो अंदर की तरफ इलास्टिक, आप इस तरह से हाथ लगा के देख ले, और इलास्टिक के एक पैर का ही गैप रहना चाहिए सिर्फ। इसमें ये ना सोचे कि आपने इलास्टिक 1 इंच के ले लिया और फोल्ड आपने 2.5 इंच तक कर दिया, तो उसमें बिल्कुल भी सफाई नहीं आएगी। अगर आपको सफाई से फोल्ड करना है तो आप इलास्टिक के बिल्कुल ही पास से सिलाई लगाएं और आपको पूरे राउंड में ऐसे ही फोल्ड करना है इस तरह से। और ये सिलाई है जो बारीक लगाएंगे, अगर बिगनर है तो वो पहले मोटी सिलाई लगा के देख ले। अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि मेरी आने वाली वीडियो है जो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो ये देखिए मैं आपको पहले दिखा दूं, ये मैंने सिलाई लगा ली है और यहाँ तक ना बिल्कुल ही कपड़ा जो है हमारा वो सीधा चल रहा है, क्योंकि अब मैं इलास्टिक को खींचूंगी ना तब वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी इस तरह से। और एक ये है, क्योंकि हम फ्रंट से स्टार्ट करते हैं, फ्रंट तक और बैक तक आएंगे ना वहाँ तक हमारी इलास्टिक है जो वो स्ट्रेट ही डलेगी, क्योंकि बैक में हम उठा के कटिंग करते हैं वहाँ पे हमारी लूजिंग रहेगी। तो उसको हम क्या करेंगे, ये देखिए अब यहाँ पे ना ये लूज है तो मेरा आसन है ना जो आगे पीछे आया है, ये देख जो आसन की सिलाई है वो यहाँ पे है और जो फ्रंट से आएगी वो इस तरह से तिरछे में है। तो यहाँ पे क्या करना है, ये देखिए इस तरह से अच्छे से पहले इसको यहाँ तक हम फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ पे जो ये एक्स्ट्रा है, क्योंकि हमें आसन से आसन ही मिलाना है, तो इसमें हम छोटी सी बिल्कुल बारीक सी आएगी तो यहाँ पे हम चुंगट डाल देंगे इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए, और यहाँ पे छोटी सी चुंगट आएगी तो वो चुंगट डाल देंगे, क्योंकि ऊपर की तरफ भी हमारी इस तरह से चुंगटें आएंगी तो नीचे की तरफ हमारी नहीं दिखेगी वो। अगर हम सिलाई से सिलाई मिला देंगे तो कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इलास्टिक डालने में आपको। तो इलास्टिक को इस तरह से खींचते हुए ही हम इलास्टिक को कंप्लीट करेंगे।
तो ये देखिए यहाँ पे भी हम इलास्टिक को इस तरह से पीछे की तरफ खींच देंगे कपड़े को, और इलास्टिक को खींच लेंगे। जितना कपड़ा आप दबाते आ रहे हो स्टार्टिंग से ही, उतना ही कपड़ा लेते हुए सिलाई लगानी है। अगर आप ऐसे ही डालोगे तो कहीं भी जोल नहीं आएगा और बहुत ही कम टाइम में इलास्टिक इस तरह से डल जाती है। तो ये देखिए, और इसमें जो ऊपर की तरफ चुंगटें आती हैं वह भी बहुत ही फिनिशिंग से नजर आएंगी। अगर हम कपड़े को यहाँ पे एक्स्ट्रा लेते हैं तो उसमें ना मोटी मोटी चुंगट आती है और ऊपर की तरफ फोल्ड करा हुआ भी अच्छा नहीं लगता वो। तो आपको अपनी इलास्टिक के हिसाब से कपड़े को फोल्ड करना है। तो ये देखिए, अगर हमें आसन की सिलाई से ही मिलानी है तो चुंगट आएगी जहाँ पे, आप वहाँ पे इस तरह से चुंगट डाल दें, क्योंकि ये चुंगट इसलिए आती है, हम बैक को उठा के कटिंग करते हैं क्योंकि बैक का कपड़ा है जो वो एक्स्ट्रा होता है। अगर हम बैक और फ्रंट को इक्वल कटिंग करेंगे तो वहाँ पे हमारी चुंगट नहीं आएगी। और जो ये मैंने आपको बताया था कि आसन आगे पीछे हो जाता है, तो वो इस वजह से होता है। ये मत समझे कि आपने इलास्टिक गलत डाली है या आपको नेफे को फोल्ड गलत किया है, उस वजह से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आसन आगे पीछे होगा। तो पहले आप एक बार इसको इस तरह से खींच ले। तो ये देखिए मैंने इलास्टिक को खींच लिया है और खींचने के बाद ना कुछ इस तरह से नजर आएगी इलास्टिक। ये मैंने ना अभी इसमें सिलाई नहीं लगाई। पहले इलास्टिक है क्या इसी ऐसे ही डालते थे, जैसे बच्चों की कच्छियों में भी डाली हुई आती है इलास्टिक, तो वैसे ही थी। अब है जो ऊपर की तरफ सिलाई लगाने लगे, तो वो सिलाई क्यों लगाते हैं, ये देखिए मैंने यहाँ पे ना लूज छोड़ा थोड़ा सा, मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से। तो ये देखिए इलास्टिक है ना जो मेरी पलट के आई है, यहाँ से कपड़ा जो नीचे की तरफ चला गया, तो इसी वजह से हम सेंटर वाली सिलाई लगाते हैं ताकि हमारी इलास्टिक घूमे ना, पलटी ना जाए अंदर की तरफ ऐसे। और एक था ये देख, जैसे कि हमारा आसन से आसन अब मिल के आया है, और कई मेरी बहनों का ये भी हो जाता होगा, आसन की सिलाई तो आपने मिला दी और ये जो ये हिस्सा है एक तरफ बड़ा हो गया और एक तरफ छोटा हो गया, तो वो भी वजह क्या होती है। आप जो सेंटर वाली सिलाई लगाते हो ना वो बिल्कुल भी सफाई से नहीं लगाते इक्वल। आपको सिलाई कैसे लगानी है तो ये देखिए, तो यहाँ पे मैं पहले आपको थोड़ी सी सिलाई लगा के दिखाती हूँ। कपड़े को आपको दोनों हाथ से ही आगे पीछे खींचना है इस तरह से। फिर जहाँ तक आप सिलाई लगा दो वहीं पे ही सुई अंदर की तरफ रखनी है और फिर दोबारा से फिर वैसे ही खींचना है।
तो ये देखिए, तो ये मैंने सिलाई लगाई है तो कुछ इस तरह से आई है। और जो आसन आगे पीछे होता है तो वो कैसे होता है पता है क्या करती है मेरी बहन, कहीं ऐसे करती है, एक ही तरफ से खींचती है इलास्टिक को, तो जो चुंगट होती है ना, वो चुंगट का कपड़ा वो एक ही तरफ ज़्यादा Stitch हो जाता है। ऐसे सिलाई लगाते हैं, जैसे मैं एक तरफ खींचूंगी जैसे और सिलाई लगाऊंगी तो एक ही तरफ आएगा ये कपड़ा, तो एक तरफ वो ज़्यादा इकट्ठा हो जाएगा, इस जैसे जैसे एक ही तरफ आसन खिंचाव में जाएगा। ये देखिए जैसे कि यहाँ पे ये मैं मेरा कपड़ा है वो बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे चुंगट है ना जो ज़्यादा ही आएंगी, तो मैं अगर ऐसे ही सिलाई लगा दूंगी, इसके ऊपर सिलाई लगाऊंगी फिर क्या होगा, जो ये मेरा आसन का है ना एक तरफ से तो टाइट होगा और एक तरफ ये खुला हो जाएगा। तो आपको ऐसे नहीं करना, आपको खींच के ही सिलाई लगानी है इस तरह से, ताकि पूरे राउंड में ही इक्वल आए। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है, ये मैंने सिलाई कंप्लीट कर लिया है। अब आपको अच्छे से नज़र आया होगा, ये देखिए, ये देखिए मैं आपको खींच के भी दिखाती हूँ, बिल्कुल सफाई के साथ इलास्टिक मैंने। तो ये देखिए, ये आपको इलास्टिक डालने का तरीका मेरा कैसा लगा, तो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और नेक्स्ट क्लास आएगी जो वो आएगी एप्पल कट कुर्ती की। तो आज की क्लास में इतना ही। Thanks for watching.